हम आपके लिए आज बनाने वाले हैं Chicken Malai Tikka, एकदम फैंटाबुलस। तो जल्दी से हमारे साथ देख लीजिए हमने इसे कैसे बनाया है। <laughs> तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने करीबन 200 से 250 ग्राम चिकन लिया है, जिसे हमने इस तरीके से क्यूब्स में कट कर लिए हैं। तिक्के की शेप हमने इसे कट कर लिया है, ठीक है। तो अब हम इसके अंदर सबसे पहले एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे, ठीक है। उसके बाद नमक पहले ही डाल दीजिए ताकि नमक आसानी से चिकन में उतरता रहे। आधा चम्मच हमने यहाँ पर काली मिर्ची का पाउडर डाल देना है और चिली फ्लेक्स और चिकन का कॉम्बिनेशन ऑसम होता है, याद रखिएगा, ठीक है। सो उसके बाद यहाँ देख सकते हैं आप गरम मसाला पाउडर हमने इसमें वन फोर चम्मच लिया है, वो भी हमने शामिल कर दिया है, ठीक है। आ, उसके बाद ज़ीरा पाउडर दरदरा बहुत ही ऑसम टेस्ट करता है। यहाँ पर कोतमीर और हरी मिर्ची का पेस्ट है हमारे पास में। अब ये तीखे का काम करेगा, आपको एक चम्मच से दो चम्मच जितना डालना है आप डाल लीजिएगा। अब बारी आती है फ्रेश क्रीम की, तो दो चम्मच क्रीम इसमें पड़ गई है। और उसके बाद गाढ़ा गाढ़ा वाला दही चाहिए, थिक हमें कर्ड चाहिए, तो दो चम्मच हमने इसमें डाल दिया है, ठीक है। अब करना क्या है, नींबू, यस, आधा नींबू हमने इसमें नींबू का रस निचोड़ कर डाल लेना है, ठीक है। ये सारे इंग्रेडिएंट्स डल जाने के बाद हमें इसे हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है, ठीक है। तो चलिए अच्छी तरीके से इसे मैरिनेट कर लेते हैं और हम इसे फ्रिज में रख देंगे आधा से एक घंटा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैप्सिकम और हमने प्याज को ऐसे क्यूब्स में कट कर लिया है, ठीक है। बस अब हमें ज़रूरत है स्कीवर की, सीख ले लेनी है और उसके बाद अल्टरनेट अरेंज करते जाना है। सबसे पहले हमने कैप्सिकम लगाया, फिर उसके बाद चिकन को लगा दीजिएगा आप, उसके बाद प्याज लगा लीजिए। बस इस तरीके से आप इसे लगाते रहिए। आप चार या पाँच पीसेस पर स्कीवर में यूज़ कर सकते हैं, आपके मर्ज़ी के ऊपर डिपेंड करता है। तो दोस्तों ये वाला जो चिकन है वाकई में बहुत ही आसानी से भी बन जाता है और इसमें तेल बहुत कम यूज़ होता है। सो बेसिकली देखा जाए तो टेस्टी एंड हेल्दी ऑप्शन है, तो ट्राई करना तो आपको चाहिए ही चाहिए, है ना। <laughs> तो ट्राई कीजिएगा ज़रूर। तो देखिए बातों बातों में हमने यहाँ पर अच्छी तरीके से सारे के सारे अरेंज कर लिए हैं, ठीक है। अब चलिए बाकी के और सारे बना लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कितने रिच एंड क्रीमी लग रहे हैं ना। तो ये बन गए हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने बटर लिया है, एक बटर का क्यूब लिया है और उसे हमने मेल्ट कर लिया है। बस अब करना क्या है, आराम आराम से एक एक स्कीवर को उठाना है और हमारे तवे में रख देना है। इट्स टू सिंपल है ना? तो चलिए रख देते हैं। हम्म तो अब क्या करना है हमें, हमारे यहाँ पर चारों के चारों एक साथ में अरेंज हो गए हैं हमारे तवे पे। वाह वाह वाह, क्या अच्छी बात है। <laughs> अब हाँ, गैस की फ्लेम को यहाँ पर हमने मीडियम और हाई के बीच में रख देना है, ठीक है। और उसके बाद हमने एक से दो मिनट तक इसे आ, एक साइड होने देना है। तो आप देख सकते हैं आ, दो मिनट के बाद ये हो गया है, तो हम इसे फ्लिप कर देंगे। तो सारे के सारे हमने फ्लिप कर दिए हैं। अब इस तरफ से भी हम इन्हें होने देते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि हमें ये जो लाइन दिख रही है, साइड्स दिख रहे हैं, सब तरफ से होने देना है। तो अब आप देख सकते हैं फाइनली चारों तरफ से, आगे पीछे एंड साइडों से भी ये बहुत अच्छी तरीके से हो गए हैं। कलर्स, कलर भी चेंज हो गया है, राइट। सो अब क्या करना है कि इसे कवर कर देना है। कवर करके दो तीन मिनट तक हम कुक करेंगे तो क्या हो जाएगा कि चिकन हमारा अच्छे से अंदर से सॉफ्ट हो जाएगा, गल जाएगा, ठीक है। अब हमें कोयले का धुआं देना है, ठीक है। ये हो चुका है तो कोयले को हम रख देते हैं चूल्हे पे दहकने के लिए, ठीक है। सो ये देखिए हमने कोयला रख दिया, उसके ऊपर हमने यहाँ पर तेल डाल दिया और हमें कुछ थोड़ा सा बड़ा रखना चाहिए था ताकि हम और अच्छे से इसका धुआं कैद कर सके। बट फाइनली चलिए अच्छे से इसको स्मोक मिल ही गया है किसी ना किसी तरीके से। सो हमें पूरे यकीन है कि आपको ये बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लगे होंगे और आप इसे ज़रूर ट्राई करके हमें feedback देंगे। <laughs> फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।